Hello my dear students, welcome to our YouTube channel Mount Paradise Public School. तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं आज का अपना क्लास, और आज की इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं इंग्लिश रीडिंग बुक जो क्लास 3 की है उसके चैप्टर नंबर 6। इससे पहले हम लोग चैप्टर नंबर 1 से लेकर 5 तक एकदम अच्छे से पढ़ चुके हैं, रीड कर चुके हैं। आज हम चैप्टर नंबर 6 देखने वाले हैं। यह जो हमारा वीडियो है बहुत दिन के बाद आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि हमने अभी लगातार क्लास 1 और क्लास 2 की इधर वीडियो हम क्या किए हैं, डालते हैं। तो उन वो क्लास 1 और क्लास 2 का हमारा जो इंग्लिश का जो बुक है उसका हमने सारे चैप्टर का वीडियो डाल दिए हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए। और अब हम क्लास 3 का डालने वाले हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो में बन रही है, आपको बहुत ज़्यादा समझ में आने वाला है। बहुत ही अच्छा स्टोरी है, आप स्टोरी देखिएगा तो आप इसका क्वेश्चन आंसर डेफिनेटली बहुत ईजिली तरीके से आप कर सकते हैं। तो जो हमारा क्लास 3 का जो इंग्लिश रीडिंग बुक है, जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 6 है, इसका नाम है the city mouse and the country mouse. मतलब कि एक सिटी माउस है और एक कंट्री माउस है, उन दोनों के बीच की क्या है, एक वो स्टोरी है। उस स्टोरी को हम लोग अच्छे से रीड करेंगे, उसका मतलब हिंदी में जानेंगे और क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। आप तो वीडियो बने रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना class. Without waste your time, let get start now the chapter 6 class 3 English reading book the city mouse and the country mouse. तो हमारा स्टोरी है, स्टोरी कर रहा है read and enjoy this story. कर रहा है Mister Country Mouse lived in a cornfield deep in the countryside. His life was calm and unexciting. मतलब एक कंट्री माउस रहता था कहाँ पे, गन्ने के खेत में रहता था, गांव के मतलब बगल में। उसका जीवन एकदम शांत और एकदम सरल था। One day his cousin from the city came the way and Mister Country Mouse invited him to dinner. एक दिन की बात है, एक दिन उसका कजन मतलब चचेरा भाई सिटी माउस रास्ते से जा रहा था, तो आया तो उसके मिस्टर कंट्री माउस ने अब इनवाइट किया अपने घर खाने के लिए। They sat down in the field and had a picnic from picnic of corn, ground nuts and potatoes. वो साथ में गन्ने के, वो साथ में खेत में बैठे और बैठकर वहाँ पे कॉर्न यानी गन्ने, ग्राउंड नट्स यानी बादाम और पोटैटोज यानी कि आलू खाए। Mister City Mouse didn't think much of it. उसके बारे में मिस्टर जो सिटी माउस था कुछ ज़्यादा खास सोचा नहीं। Is this how you live all year round? He asked, twirling and his whiskers. No, not much to her, her is there. उसने मतलब उतना सोचा नहीं और उससे पूछा क्या तुम यहीं रहते हो, अपना जीवन गुजार लेते हो यही खेत में, तुम कहीं नहीं जाते, मतलब उससे यह पूछना स्टार्ट कर दिया। तो मिस्टर कंट्री माउस क्या बोलता है, I lived well, मैं यहाँ पे अच्छे से रह लेता हूँ। आंसर कंट्री माउस, इसका आंसर कंट्री माउस देता है। When the weather is fine, जब वेदर फाइन रहता है, मौसम साफ रहता है, I play in the field, मैं कहाँ जाता हूँ? फील्ड में खेलने के लिए। When it is too hot, और जैसे ही गर्म होती है, I take shelter in a barn, तो मैं एक शेल्टर में चला जाता हूँ, बार्न मतलब वहाँ पे रह लेता हूँ। नो बॉडी बोदर्स मी, यहाँ पे कोई मतलब मुझे मतलब दिक्कत नहीं है। I have many friends, यहाँ पे मेरे बहुत दोस्त हैं। And we have funs playing games, और हम लोग बहुत सारे गेम्स खेलते हैं। किसने बोला? मिस्टर कंट्री माउस ने। But what about the looking smart and turning friendly and dating to its, ask Mister City Mouse in the hut haughty voice. मतलब उस सिटी माउस ने मतलब जोर से बोला, पर क्या फ़ायदा जब तुम्हारा कोई मतलब लुकिंग स्मार्ट मतलब दिखावा जो मतलब दिखना तुम्हारा अच्छा दिखना पहनना अच्छा नहीं लगता है तो उसका क्या? तो बोलता है वेल I don't have, मुझे नहीं पता, bother and bother about appearance, I really and my food is not doubt very plain but is was wholesome and there is plenty of, I never get hungry and air is fresh and healthy, I never weed I never have days in the illness. मतलब वो कहता है कि मेरा जीवन यहाँ पे अच्छा है, मुझे जो मिलता है मैं अच्छे से खा पी लेता हूँ, मुझे किसी बात की दिक्कत नहीं होती है। I have to live here, I did I die for bedroom, said City Mouse, hiding one behind his well groomed paw. If you want to the see what life can be like, you better visit me. तो बोला कि अच्छा नहीं है ऐसा, तुम अगर मतलब मैं जहाँ रहता हूँ सिटी में उसको बहुत ही अच्छा एरिया है, हम लोग बहुत ही अच्छे से रहते हैं, शान शौकत से रहते हैं, बड़े से घर में रहते हैं, बहुत सारे खाने पीने की चीज़ें, अगर तुम्हें हो सकता है तुम वहाँ विजिट करने के लिए तुम मेरे घर आ सकते हो। So saying City Mouse went back to his home in the city, और ऐसा कर कर सिटी माउस अपने घर चला गया। अ फ्यू वीक्स लेटर, कुछ हफ्ते बीतने के बाद, Country Mouse went to the city. Oh me oh my, कहाँ चला गया? सिटी माउस के पास वो चला गया, मतलब जो बुलाया था। ओह what a bright palace, यह कितना मतलब बहुत ही ज़्यादा मतलब चमकदार उजाला पैलेस है। It was full of bright shining light blinking and of the end such a rush, कितना मतलब यहाँ पे मतलब उजाला ही उजाला लग रहा है, मतलब पूरा एकदम चमकदार चीज़ों से भरा हुआ है। कौन? शहर, जिसको गांव में वैसे तो देखने को मिलता नहीं था, तो, तो शहर आया अचानक। On hard to one hard to be quick on the wood be some crosses and fruit through the poor country mouse as we quickly cycled out the way out the way wheels, he was not used to such bustle at all. अब उसको देखकर वहाँ बहुत ज़्यादा घबरा गया कि यहाँ पे ये कैसे रहता होगा।
Then उसके बाद कह रहा है, ओहो, how is one ever going to cross road, कैसे हम यहाँ पे मैं क्रॉस रोड करूँगा। ओ hope I reach the city mouse and house alive, he thought he was darted across the road. मैं यहाँ रोड पार करने में मतलब कैसे मतलब सिटी माउस के घर जाऊँगा, रोड क्रॉस करने में ही मतलब मेरी जान ना चली जाए, मैं मर ना जाऊँ। What a palace you have to be sure, said country mouse to his cousin later as he admired city mouse. City mouse lived in a ladder, larger of the large house with was filled with a cakes, cheese and sweets of the all kinds. लेकिन जो सिटी माउस रहता था वो एक बड़े से घर में रहता था जहाँ पे बहुत सारे खाने की चीज़ें थी, जिसमें केक, पनीर, मिठाई और सारी चीज़ें थी। वो मुझे बुलाया तो मैं उसे घर जाना ही होगा। Yes indeed said the city mouse. और वो सिटी माउस के बारे में सोच रहा था। This is life, come on the let's have dinner and then I will show your something is excitement. और उसके बाद जैसे ही सिटी माउस के घर पहुंचता है तो बोलता है चलो आओ चलते हैं हम लोग डिनर करने के लिए एक्साइटमेंट के साथ। What will you have, some roasted chicken, क्या तुम लोगे, क्या तुम चिकन लोगे भुना हुआ, परहैप्स लोगे या और चीज़ एंड बिस्किट लोगे, और will you have a rasgulla, क्या तुम रसगुल्ला लोगे। We have lovely plum cake, मेरे पास केक भी है। If you do care to have some, मतलब और सारी चीज़ें भी है खाने की, तुम क्या क्या लोगे। वो मतलब सिटी माउस उसको बोल रहा है कि इसको कंट्री माउस को जो उसके घर आया है। Well, what's the rather rather lavish spear, said the country mouse. Now which shall it be? Rather think I will. But just then moment the door was door of the ladder was opened, the opened the cock loader in. Look sharp, said the city mouse, we do better hide behind the brick bread box for a minute two minute. लेकिन जो किचन का तो जो घर का किचन का जो दरवाज़ा था वो कुक वहाँ खोला छूट चुका था। तो किचन में आया तो बोलता है कि चलो हम लोग एक दो मिनट के लिए कहाँ छुप जाते हैं, ब्रेड बॉक्स के नीचे पीछे छुप जाते हैं, वो चला जाएगा तो उसके बाद हम लोग खाना स्टार्ट कर देंगे। The two mice went in hiding. Country mouse was trembling with fear. Country mouse बहुत डर लग रहा था कि मतलब छुप छुपाना पड़ रहा है यहाँ पे, अगर उसने देख लिया तो मेरा तो जान ही चला जाएगा। As you say, she said, there never dull moment. I will try some to cheese to started and then I will bite of the plum cake the my wife. No sooner had he got his teeth into the cheese than the cook came back once more than mice skulked behind the bread box till the cock had gone. अब वहाँ पे तो लोग खाना स्टार्ट कर चुके हैं। जैसे ही खाना स्टार्ट किया कुतर रहे हैं दांत से, तो फिर वो आ गया। कौन? Cook. This time cook left the door open, so she poor mice sat behind the box nibbling their dinner and scarcely daring to sleep. बहुत लोग डर चुके थे क्योंकि उनको डर था कि मतलब कि कहीं वो मुझे देख न ले तो मार दे। मतलब कौन डर ज़्यादा तो कंट्री माउस, उसको देखकर उसके हाथ पैर सारे कांप रहे थे।
करा कि all the once there was a sound paw and grey cat sniff her way to at a ladder city mouse dropped with he was eating the took flick down a hold hole of a floor. जो सिटी माउस खा रहा था अपने मुंह से वो कुछ गिरा दिया, वहाँ पे एक कैट आ गई, मतलब बिल्ली आ गई। तो बिल्ली से आ गई तो उसको उन लोगों को देख ली। Country mouse followed him to the hole but didn't wait any longer. Country mouse ने वहाँ कुछ इंतजार नहीं किया और वहाँ से भागना शुरू कर दिया और कहा the sort of life will be the death to me, यह तो मेरे जीवन का बहुत ही मृत्यु छड़ा चुका है। Said the country mouse and hard run of the back to his cornfield. ऐसा कह कर अपने कॉर्नफील्ड में भाग गया और बोला this is the life to me, यह मेरा जीवन यही सही है। The country mouse said to himself, अपने से कहा I may not have a fine house और a daring dishes but what a house, what is the use of the all all that if one can't sit down and enjoy it. उस भोजन और उस खाने का क्या फ़ायदा जिसको अच्छे से आदमी खाया, अच्छे से मतलब बैठ कर खा ही नहीं सकते हैं। तो वहाँ वहाँ रुका नहीं सिटी माउस के घर, वहाँ से वो जल्दी भाग गया अपने घर। तो मतलब ओवरऑल हमारा जो स्टोरी है, स्टोरी का मतलब जो हिंदी एक्सप्लेनेशन करने का मतलब है, एक सिटी माउस रहता था और एक कंट्री माउस। कंट्री माउस के पास जब सिटी माउस आया तो कंट्री माउस ने अपने खेत में ले जाकर उसको खाना पीना अच्छे से खिलाया, अपने बारे में बताया कि मैं यहाँ रह लेता हूँ, अच्छे से खेल लेता हूँ, अपने दोस्त, बहुत सारे दोस्त हैं, जब मौसम अच्छा रहता है तो हम बाहर खेलते हैं, मौसम गर्म होता है तो हम अंदर छिप जाते हैं। तो सिटी माउस बोलता है कि तुम कहीं मेरे घर शहर आओ, मैं बड़े से घर में रहता हूँ, वहाँ पे खाने पीने के बहुत सारी चीज़ें हैं। उसकी बातों में आकर जो कंट्री माउस होता है वो कहाँ चला जाता है, उसके शहर शहर जाता है तो बहुत सारी गाड़ियों की भीड़ देखता है, देखकर वो बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित हो जाता है कि मैं यहाँ से रोड क्रॉस करके कैसे उसके घर जाऊँगा। और उसने तो लालच दी होती है कि मेरे घर में ये सारी चीज़ें हैं, पनीर है, चिकन है, रसगुल्ला है, केक है। जैसे ही वो लोग जाते हैं तो किचन में वो ले जाता है खाने के लिए, तो वहाँ पे किचन का जो रसोईया होता है, घर को छोड़ खुला छोड़ दिया होता है दरवाजे को। दरवाज़ा खुला छोड़ने के बाद वो लोग खा जैसे ही खा रहे होते हैं, बार बार कोई ना कोई आ जा रहा होता है, उसकी वजह से उन लोगों को छिपना पड़ता है और छिप छिप कर वो बहुत ज़्यादा डर जाता है कंट्री माउस की ऐसे खाने का क्या फ़ायदा जब आदमी बैठ कर अच्छे से खा ही नहीं पाए, इससे बेहतर है कि मैं अपने घर वापस चला जाऊँ, वहीं मेरा घर है, वहीं मैं अच्छा से रह सकता हूँ। तो ये हमारा ओवरऑल स्टोरी था जिसको हम लोग हिंदी में हमने आप, आपके सामने एक्सप्लेन किया। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो चुका है, तो हम इसके क्वेश्चन आंसर को अगले वीडियो में देखेंगे। तो आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आप सभी को वीडियो फॉलो करने के लिए thank you, bye bye, take care all of you.